हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की। एक हज़ार का लो बनाया, गिरावट रही इसके अंदर दो प्रतिशत के आसपास की। सवा ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हुआ है। और सबसे पहले अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। यहाँ पर आप देखें, सात दिन पहले मैंने बोला था इसके अंदर गिरावट आ सकती है, खतरे की घंटी, शूटिंग स्टार जैसी कैंडल बनी थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कैंडल बनी थी, और आप तारीख और वो वीडियो अभी भी सभी मौजूद है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। कई बार इसने संकेत दिया, टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। पहले तो अगर देखेंगे ये कैंडल स्टिक पैटर्न बनी थी, ये जो तीन कलर की रेड कलर कैंडल है, थ्री क्रॉस जैसी कैंडल बनी थी। उसके बाद ये शूटिंग स्टार जैसी कैंडल बनी। बोला था कि इसके जो इसका जो हाई है इसके ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक इसके अंदर या तो कंसोलिडेशन या तो गिरावट आने के संकेत यहाँ पर दिख रहे हैं, क्योंकि बार बार एक तो ये शूटिंग स्टार जैसी कैंडल, उसके बाद ये स्पिनिंग टॉप कैंडल, स्ट्रेंथ के अंदर कमी दिख रही थी कहीं ना कहीं। फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज को भी ये तोड़ रहा था और कई लोगों को इसके अंदर फायदा हुआ है। <clears throat> कई लोगों ने हमें कमेंट्स किया है, अभी वो पुराने वीडियोस के अंदर जो है अभी भी वो कमेंट्स कर रहे हैं। कई लोगों ने यहाँ पर पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग की, तो ये उनके लिए अच्छा रहा होगा। और मुझे ऐसा लग रहा है कि कई बार हमने चर्चा की, देखिए थोड़ा थोड़ा कर कर खरीदना और थोड़ा थोड़ा कर कर बेचना ये काफ़ी यूज़फुल जो है रह सकता है, काफ़ी यूज़फुल स्ट्रेटजी रह सकती है। क्योंकि एक चीज़ है कि जब हम पूरा माल अगर खरीदना या फिर बेचने की जब सोचते हैं तो कन्फ्यूज़न हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास सौ शेयर है या फिर सौ शेयर हमें खरीदने हैं या फिर बेचने हैं, तो पूरे के पूरे शेयर अगर खरीदने या बेचने की जब हम सोचते हैं तो कन्फ्यूज़न हो सकता है। लेकिन इसमें से अगर हम दस शेयर, बीस शेयर इस तरीके से अगर मतलब कि twenty five percent, thirty three percent percentage के अंदर भी अगर आप देखें, और ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, किसी के पास दस शेयर भी हो सकते हैं, बीस शेयर भी हो सकते हैं, तो परसेंटेज के अंदर अगर आप हिसाब करोगे तो twenty five percent, thirty three percent, fifty percent, अगर इतना मतलब कि आप खरीदने या बेचने की अगर हम सोचते हैं तो थोड़ा सा मतलब कि कन्फ्यूज़न जो है वो कम हो सकता है। उसके बाद अगर अगर बेच भी देते हैं, उसके बाद शेयर बढ़ जाता है तो भी फ़ायदा हो सकता है, अगर घटता है तो भी फ़ायदा हो सकता है। अगर बेचने के बाद अगर वो शेयर बढ़ जाता है तो जो शेयर पड़े हुए होते हैं उसके अंदर जो है फ़ायदा हो सकता है, अगर घटता है तो वापस से वो शेयर अगर खरीदना है तो खरीद सकते हैं। उसी तरीके से अगर खरीदना भी हो तो भी थोड़ा थोड़ा करके खरीदते हैं तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। उसके बाद अगर मतलब कि मान लीजिए पचास शेयर खरीदने हैं, उसमें से सिर्फ दस खरीदे और अगर शेयर उसके बाद वापस से नीचे आ गया तो भी एक नीचे में अगर वापस से खरीदना है तो एक एवरेज करने का मौका मिल सकता है। और अगर वहीं से शेयर चढ़ गया तो एटलीस्ट जो दस शेयर लिए हैं उसके अंदर जो है प्रॉफिट मिल सकता है। और ये एक स्ट्रेटेजी की बात है, जो कि वो स्ट्रेटेजी जो है मुझे का, मुझे काफ़ी यूज़फुल लगती है और मतलब कि एक यूज़फुल रह सकती है। बाकी तो अपनी अपनी सबकी जो है एक स्ट्रेटेजी रहती है। और अभी इसके अंदर क्या किया जा सकता है वो भी हम चर्चा करेंगे। अभी ये मेक और ब्रेक लेवल के आसपास यहाँ पर वापस से पहुँच चुका है, तो अभी कुछ मतलब कि यहाँ पर बता पाना थोड़ा सा मुश्किल और है। और मतलब कि यहाँ पर जो है थोड़ा सा नो ट्रेड जोन में है ऐसा यहाँ पर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो है पिछली बार काफ़ी दिनों पर जो है एक इसी लेवल के आसपास इसने काम किया था, सपोर्ट के नज़दीक पहुँच गया है। पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सात दिन पहले की वीडियो, उसके बाद चार दिन पहले वापस से यहाँ पर मैंने बोला था, तब भी जो है इसके अंदर क्या अब गिरावट आने के संकेत यहाँ पर दिख रहे हैं, क्योंकि फाइव डेज का मूविंग एवरेज, पचास वीक का मूविंग एवरेज जो है वो भी टूटा था, लेकिन सपोर्ट जो है वो अभी भी करीब यहाँ पर दिख रहा था, जो कि 980 से हज़ार रुपये का लेवल, वो यहाँ पर इसके ऊपर हम डिस्कस किया था। अब ये संभाल पाता है या नहीं वो देखने लायक बात है। साथ साथ अगर आपने कल और परसों की वीडियोस देखी होगी तो वो भी हमने चर्चा की थी कि कई ट्रेडर्स ऐसे भी हो सकते हैं, दो दिन में ही जो है इसके अंदर एक करेक्शन आने लग आने लग गया था कई अदानी ग्रुप के शेयरों के अंदर। इसका आप जरा मतलब कि प्रिडिक्शन देखिए, यहाँ पर आप देखिए इक्कीस हज़ार एक सौ, बाईस हज़ार एक सौ, क्लियरली मैंने बोला था बाईस हज़ार एक सौ का जो लेवल है मुझे रजिस्टेंट दिख रहा है, यहाँ पर एक रजिस्टेंट साबित हो सकता है। हाई ज़रा देखिए, कल ही ये हाई बनाकर अच्छी खासी गिरावट, तकरीबन इसके अंदर साढ़े तीन सौ परसेंट के, साढ़े तीन सौ परसेंट नहीं, साढ़े तीन सौ पॉइंट की जो है गिरावट यहाँ पर देखने को मिली कल से लेकर आज का। निफ्टी की बात करें तो, तो ये बाजार के करेक्शन के चलते इसके अंदर भी जो है अदानी ग्रुप के अंदर मतलब कि थोड़ा सा करेक्शन अभी आ रहा है, ऐसा लग रहा है। तो यहाँ पर हम देखें पहले तो पंद्रह मिनट का चार्ट, तो <clears throat> सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है। डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर इसके ऊपर हम एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर जो है कल के दिन ही जो है ये स्ट्रेंथ के अंदर कमी दिख रही थी, नीचे आया, फिर बाउंस बैक देने की कोशिश की नीचे में, नीचे से, जो कि इसका बुलिंजर बैंड का बैंड था, यहाँ पर मिडिल लाइन थी एक हज़ार और तीस के आसपास, लेकिन स्ट्रेंथ के अंदर कमी थी। यहाँ पर ऊपर बिल्कुल जो इसका हाई है उसके ऊपर भी ये कल कल के दिन नहीं जा पा रहा था और आखिर में ये नीचे बंद आया। बाजार के अंदर भी कल से ही जो है गिरावट आना शुरू हो गई थी। आज भी वही सिचुएशन बनी। पहले ही पंद्रह मिनट के कैंडल में इसने ये हज़ार रुपये के आसपास का लो बनाया, अभी थोड़ा सा बाउंस बैक देने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन अभी भी ये ऊपर जा नहीं पा रहा है। अभी इसी लेवल के आसपास ये काम कर रहा है। अभी ऐसा लग रहा है कि मेक और ब्रेक लेवल के ऊपर है। और वन आवर चार्ट के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो क्लियरली आपको यहाँ पर विजिबल है, कई दिनों से ये लोअर हाई की सिचुएशन यहाँ पर बनी हुई है। पिछले दिन के मुकाबले दूसरे दिन का जो हाई है वो कम ही बनता जा रहा था और यहाँ पर आज के दिन भी जो है वही सिचुएशन बनी। अब यहाँ पर वीकली चार्ट अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर भी अगर देखें तो फाइव वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास इसने अभी भी ये काम कर रहा है, वहाँ पर ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। अब अगर इस यहाँ पर ये नहीं संभलता तो नीचे का जो सपोर्ट है वो है साढ़े नौ सौ, लेकिन उससे भी पहले का सपोर्ट जैसे कि हमने चर्चा की ये नौ सौ अस्सी रुपये से लेकर एक हज़ार का जोन, जो कि एक हज़ार इसने टच किया, यहाँ पर जो है नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास इसका दो सौ वीक का, दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है, वो भी हम देखेंगे। पहले इसका दो सौ वीक का मूविंग एवरेज देख लेते हैं। ये जो है काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इसके लिए रजिस्टर अभी बना हुआ है। काफ़ी इससे जो है यहाँ पर ही इसने इसके ऊपर क्लोजिंग दी थी, उसके बाद लगातार ये इसके नीचे क्लोजिंग दे रहा है। और जब इसके ऊपर ये जाएगा, कई लोग हमें पूछते हैं कि इसके अंदर तेज़ी कब तक आ सकती है, तो उसके लिए आप जो है टाइम की बजाय लेवल्स को अगर देखेंगे, सपोर्ट और रजिस्टेंस को देखेंगे तो ज़्यादा जो है यूजफुल रह सकता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अगर ग्यारह सौ रुपये को जब भी ये क्रॉस करता है तब इसके अंदर एक अच्छी खासी मतलब कि तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। तो इस लेवल को जो है आप नोट करके रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज जो कि नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास है। अभी ये जो है एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसके लिए हो सकता है। और सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, जब हाँ ये यहाँ तक गया था तब भी हमने बात की थी, वो वीडियोस भी अभी सभी मौजूद है, वो भी आप देख सकते हैं, आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है।
बहुत दिनों बाद जब ये बड़ी मूविंग एवरेज 200 दिनों की मूविंग एवरेज जब इसको क्रॉस करता है, तब मैंने बोला था कि एक बार इसको रिटेस्ट करने, एटलीस्ट एक बार जो है इसको रिटेस्ट करने ये आ सकता है। और बिल्कुल तभी भी वही हुआ था, ऊपर तो गया था अच्छा खासा साढ़े बारह सौ तक का हाई बनाया था, वापस से ये रिटेस्ट करने आया, इसको तोड़ा भी, वापस से बाउंस बैक भी आया, अब वापस से इसको जो है ये रिटेस्ट करने आया है यहाँ पर। तो ये मूविंग एवरेज काफ़ी कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट अभी भी जो है यहाँ पर एक सपोर्ट का काम कर सकती है। हो सकता है कि मतलब कि इससे थोड़ा सा नीचे भी आए या फिर इससे थोड़ा सा ऊपर ही मतलब कि ये बाउंस बैक दे, या फिर यहाँ पर ये संभलने की एटलीस्ट कोशिश कर सकता है, ऐसा लग रहा है। हाँ, अगर बाजार के अंदर थोड़ी सी और गिरावट आती है तो मतलब कि इस मूविंग एवरेज को ये तोड़ सकता है। उसके बाद के सपोर्ट क्या हो सकते हैं वो भी हम देखेंगे। फिलहाल आज इक्कीस दिन का जो मूविंग एवरेज है उसके भी नीचे अभी ये काम कर रहा है। और यहाँ पर हम देखें बुलिंजर बैंड को, तो इसकी भी जो मिडिल लाइन है इसको डिसाइसिवली आज जो तोड़ दिया है, डिसाइसिवली तोड़ दिया है। मुझे नहीं लगता है कि आज इसके ऊपर ये क्लोजिंग दे पाएगा एक हज़ार और तीस के आसपास। और अब इसकी जो निचली लाइन है जो कि साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास है, ये भी थोड़ा सा कर्व ले रही है नीचे जाने का। और साढ़े नौ सौ से नौ सौ बीस का जो है अब इसका दूसरा एक सपोर्ट हो सकता है, लेकिन अगर वो नौ सौ अस्सी रुपये को अच्छे वॉल्यूम के साथ नीचे में तोड़ता है तब की बात है। और एक चीज़ और है दोस्तों, इसके अंदर जो है कई लोग खरीदने की भी राह देख रहे होंगे, ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि कई कुछ लोग हमें कमेंट्स भी आते हैं कि कब खरीदा जाए, कब खरीदा जाए, तो वो भी ये सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है नज़र बना कर रख सकते हैं। और अगर थोड़ा थोड़ा करके खरीद खरीदना और थोड़ा थोड़ा करके बेच मतलब कि बेचना, ये स्ट्रेटजी जो है वो काफ़ी यूजफुल रह सकती है। यहाँ पर एम एस सी डी की बात करें तो आज भी स्ट्रेंथ के अंदर कमी दिख रही है। और आर एस आई की बात करें तो कल भी हमने चर्चा की थी कि ये पचास से नीचे भी जाने की मतलब की संभावना हो सकती है। आज इक्यावन के आसपास आ चुका है। जब ये इसने हज़ार रुपये का लेवल टच किया होगा तो थोड़ा सा और नीचे होगा ये, अभी ये इक्यावन के आसपास है। तो स्ट्रेंथ के अंदर अभी भी थोड़ी सी कमी दिख रही है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखें तो सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है आप नज़र बना कर रख सकते हैं, किया किया जा सकता है। तो अब मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी ये जो है मेक और ब्रेक लेवल के ऊपर आसपास यहाँ पर पहुँच चुका है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि नौ सौ अस्सी रुपये से हज़ार रुपये का जो जोन है कहीं ना कहीं अब यहाँ पर मतलब कि अगर किसी ने यहाँ पर नहीं बेचा, यहाँ पर नहीं बेचा, और अगर यहाँ पर अगर बेचते हैं तो मतलब कि मर्जी आपकी है खरीदना या बेचना। लेकिन अभी जो है रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है वो फेवरेबल नहीं दिख रहा, क्योंकि because की यहाँ पर कहीं ना कहीं एक मेक और ब्रेक लेवल के आसपास है, यहाँ पर ऐसा लग रहा है फिलहाल। क्योंकि अगर देखेंगे पिछली बार छः सात दिन जो है इसी लेवल के आसपास इसने काम किया था, अच्छा खासा वक्त बिताया था, उसके बाद जो है यहाँ पर इसने ब्रेकआउट सा दिया था जब सुप्रीम कोर्ट की अपडेट आई थी। और अभी जो है इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस फिलहाल हम देख लेते हैं। तो हज़ार रुपये के आसपास का जोन है, पहला नज़दीकी सपोर्ट जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि हज़ार रुपये का लेवल ही यहाँ पर दिख रहा है कि आज के दिन मुझे ऐसा अगर फिलहाल ये हज़ार रुपये के तोड़े ऐसा लग नहीं रहा है, अगर बाज़ार के अंदर ज़्यादा गिरावट नहीं आती है तब की बात है। आज के दिन ऐसा लग रहा है कि हज़ार रुपये को ये मतलब कि होल्ड कर सकता है। अगर इंट्राडे के अंदर भी नीचे जाएगा तो उसी के लेवल के आसपास ये इसने क्लोजिंग ये दे सकता है। तो एक हज़ार, उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी और बीच में ये वो नौ सौ नब्बे का लेवल भी है। तो ये अभी जो है एक इंपॉर्टेंट इसके लिए सपोर्ट जोन एक, एक सपोर्ट एरिया दिख रहा है बीस रुपये का, ये पूरी की पूरी रेंज।
उसके नीचे जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये 950 का जोन, उसके नीचे देखें तो 920 रुपये से लेकर 900 रुपये का जोन है। लेकिन ये अगर 980 को तोड़ता है तब की बात है, वो भी वहाँ पर क्लोजिंग देता है अच्छे वॉल्यूम के साथ, तब जो है ये लेवल आने की संभावना हो सकती है। बाकी 980 से 1000 जो है वो अभी एक सपोर्ट जोन इसका दिख रहा है। और पिछली बार भी आई थिंक यहाँ पर इसने 920 रुपये के आसपास, 930 रुपये के आसपास एक सपोर्ट लिया था, तब इसके अंदर एक बाउंस बैक आया था। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस यहाँ पर जो दिख रहा है एक हज़ार और पच्चीस या फिर एक हज़ार और तीस का जोन, ये पहला रजिस्टेंस इसका हो सकता है। उसके बाद का अगर देखें तो एक हज़ार और चालीस के आसपास, उसके बाद देखें तो एक हज़ार और पैंसठ के आसपास का जोन। और जो इसका मेन रजिस्टेंस जो हमने बड़ा रजिस्टेंस देखा वो है जैसे कि चर्चा की ग्यारह सौ रुपये का लेवल है यहाँ पर दिख रहा है। अगर ग्यारह सौ को पार करता है तब इसके अंदर जो है एक फर्दर तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। तो ये सभी इसके नज़दीकी रजिस्टेंस दिख रहे हैं और तो सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नज़र बना कर रख सकते हैं। और खास करके ये फाइव और नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज ये हर दिन चेंज होता रहता है। अब जब तक इसके पार नहीं जाता, वहाँ पर क्लोजिंग नहीं देता, तब तक इसके अंदर जो है एक तो मतलब कि स्ट्रेंथ थोड़ी सी जो है स्ट्रेंथ की कमी यहाँ पर जो है यहाँ पर दिख रही है। तो इसके ऊपर जाता है तब स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। तो वापस से मार्केट बंद होने के बाद वापस से शाम को चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, शेयर भी करें और सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। दूसरे वीडियोस भी हमारा जरूर देखा करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.